हेलो जय हिंद दोस्तों, Hp General Knowledge 53 के इस वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं, आज हुए यानी कि 18 अक्टूबर 2020 को हुए conductor exam की आंसर कीज आपके लिए लेकर आए हैं। तो देर न करते हुए चलते हैं प्रश्नों की तरफ। इसमें जो पहला प्रश्न है उसमें पूछा गया है बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है। तो इसका जो जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी, क्योंकि वो विटामिन इस इसमें कोई भी नहीं है। बेरी बेरी रोग जो होता है वो थायमीन यानी कि विटामिन बी वन की कमी से होता है, अतः ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, उसमें पूछा गया है शरीर में जल की अधिकता के परिणाम स्वरूप कौन सा क्या होता है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। शरीर की शरीर में जो जल की अधिकता हो जाती है तो उसे कहा जाता है हाइपोनेट्रेमिया कहा जाता है। और इसमें क्या होता है कि बॉडी ले बॉडी में जो साल्ट लेवल है वो लो हो जाता है। अगला प्रश्न है, उसमें पूछा गया है दर्द निवारक दवा को क्या कहा जाता है। तो दर्द निवारक जो दवा होती है उसे कहा जाता है एनाल्जेसिस कहा जाता है, ऑप्शन डी होगा इसका जवाब। अगला प्रश्न है पेसमेकर is related to, तो पेसमेकर जो उसका संबंध होता है हृदय से, तो इसमें कहीं भी हृदय नहीं है, अतः ऑप्शन डी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है आयरन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, तो आयरन जो प्रचुर मात्रा में पाया जाता है वो पाया जाता है हरी सब्जियों में, ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला प्रश्न है चक्रवात संबंधित है प्रति चक्रवात से, उसी तरह जैसे बाढ़ संबंधित है, तो बाढ़ किससे संबंधित है, तो बाढ़ संबंधित है सूखे से, ऑप्शन डी सही जवाब होगा। अगला जो प्रश्न है उसमें पूछा गया है अंग्रेजी वर्णमाला में बी डी जी से सी एफ जे है, उसी प्रकार ई ई जी ई जी जे से क्या होगा। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option C F I M होगा। ये रीजनिंग से संबंधित प्रश्न था। अगला प्रश्न है, इसमें जो था वो विषम को चुनना था, विषम युग्म को चुनना था, जैसे कि सोने से आभूषण बनते हैं, कपड़े से वस्त्र बनते हैं, लकड़ी से फर्नीचर बनता है, तो मिट्टी के बर्तन से मृत्तिका नहीं बनती है, ऑप्शन डी ये इसमें सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, नाइन्थ प्रश्न है, उसमें पूछा गया है अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से आठवीं अक्षर और दाएं से सातवां अक्षर के बीच में कितने अक्षर हैं। तो इसमें जो अक्षर आने थे वो आने थे ग्यारह अक्षर आने थे, ऑप्शन डी सही जवाब होगा। ये भी रीजनिंग से संबंधित प्रश्न था। अगला भी रीजनिंग से संबंधित संबंधित प्रश्न है, इसमें पूछा गया है यदि पी ए एल ई का कूट दो एक तीन चार है और ई ए आर टी एच यानी कि अर्थ का कूट चार एक पाँच नौ जीरो है, उसी तरह पर्ल यानी कि P E A R L का कूट क्या होगा। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन बी दो चार एक पाँच तीन, जिसने भी ये लगाया है उसका जवाब सही है। अगले प्रश्न में जो मिसिंग टर्म है वो ढूंढनी थी, तो इसका जो सही उत्तर था वो बन रहा है एक सौ आठ, एक सौ आठ ऑप्शन सही जवाब है। अगले प्रश्न में पूछा गया था कि अक्षर श्रेणी में अगला पद क्या होगा, तो इसमें जो अगला पद आ रहा है वो आ रहा है ऑप्शन डी यानी कि यू डब्ल्यू वाई। अगले प्रश्न में पूछा गया था कि जावेद के भाई की बहन के पिता के भाई करीम है और करीम की पुत्र डोली है, तो इसका जो सही उत्तर आ रहा है वो आ रहा है ऑप्शन सी कजन आ रहा है। अगला प्रश्न है, ये एक बिंदु से प्रारंभ करके एक आदमी चार किलोमीटर पश्चिम की ओर चलता है, फिर वह दाईं ओर मुड़ता है, फिर चार किलोमीटर चलता है, उसके बाद दोबारा दाईं ओर मुड़कर चार किलोमीटर चलता है, तो आरंभ बिंदु से उसकी दिशा क्या है? तो इसका जो सही जवाब आ रहा है वो है उत्तर दिशा आ रहा है, ऑप्शन ए सही जवाब है। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है, ये पूछना पूछा गया है, ये भी रीजनिंग से संबंधित है, सारे प्रश्न ये रीजनिंग से संबंधित है। इसमें पूछा गया है यदि 1996 में शुक्रवार को गणतंत्र दिवस मनाया गया था तो 2000 में स्वतंत्रता दिवस किस दिन मनाया गया होगा? तो इसका जो सही जवाब आ रहा है वो है ऑप्शन सी मंगलवार आ रहा है। अगले प्रश्न में पूछा गया है हाल ही में किसको उनतीसवां सरस्वती सम्मान पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो सरस्वती सम्मान पुरस्कार जो हाल ही में दिया गया वो वासुदेव माही को दिया गया, मोही को दिया गया और ये एक प्रख्यात सिंधी लेखक हैं। अगला प्रश्न है हाल ही में फ्रेंच गुयाना से कौन सा भारतीय उपग्रह प्रक्षेपित किया गया? तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी जी सैट थर्टी प्रक्षेपित किया गया और ये इसरो की सैटेलाइट द्वारा ये छोड़ा गया। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है भारतीय सैन्य द्वारा हाल ही में संपन्न हुए सबसे बड़े विमान वाहित अभ्यास का क्या नाम है? तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी विंग राइडर इसका नाम है। अगला प्रश्न है उसका प्र, उसमें पूछा गया है हाल ही में भारत के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन के लिए कितने भारतीय अंतरिक्ष यात्रियों का चयन हुआ है? तो मानव अंतरिक्ष मिशन के लिए चार भारतीयों का चयन हुआ है, ऑप्शन सी सही जवाब है। अगले प्रश्न में पूछा गया है हाल ही में राष्ट्रपति के द्वारा घोषित किए गए संवैधानिक संशोधनों के बाद किस देश की संपूर्ण सरकार ने त्यागपत्र दे दिया? तो ये दिया था रूस की सरकार ने, ऑप्शन सी सही जवाब है। अगले प्रश्न में पूछा गया है कौन सा राज्य 2020 को सुशासन संकल्प वर्ष के रूप में मनाने जा रहा है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी हरियाणा मनाने जा रहा है। अगले प्रश्न में पूछा गया है हाल ही में इलिशु डैम जो समाचारों में था किस देश से संबंधित है? तो इलिशु डैम जो है वो टर्की से संबंधित है, ऑप्शन सी सही जवाब होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो इसमें पूछा गया है किस कंपनी ने भारत क्या भारत की पहली ऑडियो सेवा सुनो की हाल ही में शुरुआत की है? तो सुनो की जो हाल ही में शुरुआत की है वो की है ऑडिबल कंपनी ने की है, ऑप्शन बी सही जवाब होगा।
सॉरी हाँ ऑप्शन बी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न जो है इसमें पूछा गया है तेरहवें तेरहवें दक्षिणी एशियाई खेल 2019 में कौन सा देश पदकों की तालिका में शीर्ष स्थान पर रहा था? तो ये रहा था भारत रहा था, ऑप्शन सी सही जवाब है। अगला प्रश्न है, इसमें पूछा गया है एक सौ पचासवें रण, एक सौ पचास रणजी मैच खेलने वाला पहला भारतीय कौन बना है? तो ये बना है वसीम जाफर बना है, ऑप्शन सी सही जवाब है। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो हिमाचल प्रदेश का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल पचपन हजार छह सौ तिहत्तर किलोमीटर स्क्वायर है, ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला प्रश्न है, 2000 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंगानुपात कितना है? तो 2000 की जनगणना के अनुसार ये नौ सौ बहत्तर है, ऑप्शन सी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले का जिला मुख्यालय कहाँ पर है? तो हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले का जो जिला मुख्यालय है वो रिकांगपिओ में है, ऑप्शन डी सही जवाब है। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम झील जो है वो है गोविंद सागर है, ऑप्शन बी सही जवाब है। प्रश्न नंबर तीस की ओर चलते हैं तो इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश में सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? तो हिमाचल प्रदेश में सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य शिल्ली है, ऑप्शन ए सही जवाब है और ये सोलन डिस्ट्रिक्ट में है। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है उसमें पूछा है हिमाचल प्रदेश में रावी नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? तो रावी नदी का जो उद्गम स्थान है वो बड़ा बंगाल है और बड़ा बंगाल जो है वो हिमाचल प्रदेश के बैजनाथ उपमंडल में पड़ता है। अगले प्रश्न है हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में गसोता मेला मनाया जाता है? तो हिमाचल प्रदेश में गसोता मेला हमीरपुर में मनाया जाता है, ऑप्शन सी सही जवाब है। अगला जो प्रश्न है उसमें पूछा है हिमाचल प्रदेश में कौन से जिले का जनसंख्या घनत्व सबसे ज्यादा है? तो जनसंख्या घनत्व के मामले में हमीरपुर जो है वो सबसे अव्वल है। अगला प्रश्न है सास दर्रा चंबा को किससे जोड़ता है? तो चंबा को ये जोड़ता है पांगी से, ऑप्शन ए सही जवाब है। अगले प्रश्न में क्योंथल राजसी राज्य का संस्थापक कौन था? चार ऑप्शन दिए हैं, गिरिसेन सही ऑप्शन है। अगला प्रश्न है सुंदरनगर का पुराना नाम क्या था? तो सुंदरनगर का जो वैसे तो पुराना नाम सुकेत था, परंतु इसे बनेर भी कहा जाता था, ऑप्शन डी सही जवाब है। अगला प्रश्न है किस वर्ष Himachal Pradesh school education board की स्थापना हुई थी? तो हिमाचल प्रदेश स्कूल एजुकेशन की स्कूल एजुकेशन बोर्ड की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी सन 1969 में हुई थी, ऑप्शन बी सही जवाब है। आइए अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगले प्रश्न में पूछा गया है हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में कुल कितनी विधानसभा निर्वाचन सीटें हैं? तो हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में कुल निर्वाचन सीटें जो हैं वो एक ही है। अगला प्रश्न है हिमाचल प्रदेश के परिवहन मंत्री कौन है? हिमाचल प्रदेश के परिवहन मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर हैं। पहले इनके पास जो था वो forest and youth service sports का कार्यभार था। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है गांधी जी पहली बार शिमला कब आए थे? तो गांधी जी शिमला पहली बार आए थे 1921 में आए थे। अगला प्रश्न है भारत में शिमला को ब्रिटिश राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी किसने बनाया था? तो सर जॉन लॉरेंस ने बनाया था, ऑप्शन बी सही जवाब है।
अगला प्रश्न है 43 प्रश्न, हिमाचल प्रदेश सड़क परिवहन निगम की स्थापना कब हुई थी? तो वैसे तो हिमाचल प्रदेश सड़क निगम की स्थापना जो 1958 में हुई थी, इस, इसे जो था उस टाइम मंडी कुल्लू रोड ट्रांसपोर्ट कहा जाता था। फिर 1974 में इसके कॉरपोरेशन बना दिया गया और बना दिया गया इसमें इसे Himachal Pradesh road transport corporation, option A सही जवाब है, 1974 में हुई थी। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में सूर्य मंदिर किस स्थान पर है? तो ये है नीरथ में है, शिमला में है। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर बार मेमोरियल है? तो बार मेमोरियल जो है वो धर्मशाला में है, ऑप्शन बी सही जवाब है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में पराशर झील है? पराशर झील मंडी में है, ऑप्शन ए सही जवाब है। हिमाचल प्रदेश का जो सबसे बड़ा अदरक उत्पादन वाला जिला है वो सिरमौर है, ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में प्रथम पंचवर्षीय योजना के लिए कुल आवंटित धनराशि कितनी थी? तो ये थी 5.27 करोड़ थी, ऑप्शन डी सही जवाब है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, नाथपा झाकड़ी परियोजना में हिमाचल प्रदेश का अंशदान कितना है? तो हिमाचल प्रदेश का इसमें अंशदान जो है वो लगभग 25% है। अगला प्रश्न है, Buddhist monastery in Himachal Pradesh पुस्तक के लेखक कौन है? तो Buddhist monastery in Himachal Pradesh पुस्तक के लेखक जो हैं वो ओसी हांडा है, ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला प्रश्न है, गुरु गोविंद सिंह ने दसम ग्रंथ का प्रमुख अंश कहाँ लिखा था? तो गुरु गोविंद सिंह ने जो दसम ग्रंथ का प्रमुख अंश लिखा था वो पोंटा साहिब में लिखा था, ऑप्शन बी सही जवाब है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, पहाड़ी चित्रकला का सबसे पुरान, सबसे पुरानी शैली कौन सी है? तो पहाड़ी चित्रकला की जो सबसे पुरानी शैली है वो है option B, option C Basohli शैली है। अमृता शेरगिल कौन थी? तो अमृता शेरगिल जो एक प्रतिष्ठित भारतीय चित्रकार थी और इनका जन्म जो था वो हंगरी बुदापेस्ट में हुआ था, ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला प्रश्न है, Deorshi temple is located in which district? तो दियोरसित जो वो हमीरपुर में है, ऑप्शन डी सही जवाब होगा, इनमें से कोई भी नहीं। अगला प्रश्न है, Bunda ceremony is held after every year, तो ये कितने सालों बाद मनाया जाता है? तो ये हम 12 साल बाद मनाया जाता है, ऑप्शन बी सही जवाब है।